हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? तो आज हम बात करेंगे Digestive System की। Digestive System हमारे शरीर के अंदर एक बड़ी फैक्ट्री की तरह है। यह हमारे द्वारा खाए गए भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने में हमारी मदद करता है, ताकि हमारा शरीर बढ़ने, स्वस्थ रहने और ऊर्जा प्राप्त करने के लिए भोजन से पोषक तत्वों का उपयोग कर सके। तो चलिए मुँह से शुरू करते हैं। जब हम खाना खाते हैं तो हम अपने भोजन को दांतों की मदद से चबाते हैं। हमारी जीभ भोजन को हमारे मुँह में इधर-उधर घुमाने में मदद करती है। लार मीन्स सलाइवा हमारे मुँह में मौजूद एक तल, तरल पदार्थ है, मीन्स लिक्विड सब्सटेंस है, जो भोजन को गीला करने और निगलने को आसान बनाने में मदद करता है। एक बार जब भोजन निगलते हैं तो यह ग्रास नली मतलब कि एसोफेगस नामक नली में चला जाता है। एसोफेगस एक लंबी स्लाइड की तरह होती है जो मुँह को पेट से जोड़ती है। यह पेरिस्टालिसिस नामक मांसपेशियों की सहायता से भोजन को पेट की ओर ढकेलती है। इससे क्या होता है कि भोजन जो है वो खा निगलने के बाद में वापस मुँह में नहीं आता। यही एक रीज़न है कि जब आप उल्टे खड़े होते हैं या लटक रहे होते हैं तब भी हमारे पेट के अंदर से खाना हमारे मुँह में नहीं आता है। इसके बाद भोजन पेट मीन्स स्टमक तक पहुँचता है। स्टमक मसल्स से बनी एक थैली की तरह होता है। इसके अंदर गैस्ट्रिक जूस नामक स्पेशल जूस होता है जो भोजन को और भी अधिक तोड़ने में मदद करता है। स्टमक भोजन को इन जूसेस के साथ मिलाता है जिससे यह चाइम या काइम नामक एक सूपी तरल पदार्थ के रूप में बदल जाता है। मीन्स ये लिक्विड लिक्विड हो जाता है। स्टमक के बाद काइम छोटी आंत मीन्स स्मॉल इंटेस्टाइन में चला जाता है। छोटी आंत एक लंबी घुमावदार पाइप या नली की तरह होती है। इसमें एक स्पेशल केमिकल होते हैं जिनको एंजाइम कहते हैं, जो फूड को और भी छोटे पार्टिकल्स में तोड़ देते हैं। इन छोटे पार्टिकल्स में वे पोषक तत्व या न्यूट्रिएंट्स होते हैं जिनकी हमारे शरीर को बढ़ने और स्वस्थ रहने के लिए आवश्यकता होती है। छोटी आंत में छोटी उंगली जैसी संरचनाएँ या स्ट्रक्चर होती हैं जिनको विली कहते हैं, जो भोजन से जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनको एब्जॉर्ब करके हमारे ब्लड में पहुँचाने तक मदद करती हैं। ब्लड इन न्यूट्रिएंट्स को हमारे बॉडी के सभी पार्ट्स तक पहुंचाता है।
भोजन के वे भाग जिनको शरीर हम को ज़रूरत नहीं होती, जैसे कि फाइबर्स और अपशिष्ट पदार्थ, बड़ी आंत यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन में चले जाते हैं। बड़ी आंत एक चौड़ी नली की तरह होती है, यह कचरे से पानी सोख लेती है, इस जिससे कि यह अधिक ठोस हो जाता है और जो अपशिष्ट पदार्थ फिर मलाशय मीन्स रेक्टम में चला जाता है। अब अंत में जब हम बाथरूम जाते हैं तो गुदा मीन्स एनस के माध्यम से हमारे शरीर से वो बाहर निकाल दिया जाता है। इसलिए पाचन तंत्र हमारे शरीर को द्वारा खाए गए भोजन से न्यूट्रिशन प्राप्त करने में मदद करता है और उस अपशिष्ट से छुटकारा दिलाता है जिसकी हमें आवश्यकता ही नहीं है। यह एक बहुत बड़ी महत्वपूर्ण प्रणाली या कि सिस्टम है हमारे बॉडी का, जो कि हमें स्वस्थ और विकसित रखने में मदद करती है। मुझे आशा है कि आपको इस मानव पाचन तंत्र को समझने में मदद मिलेगी और यदि आपका कोई प्रश्न है तो बेझिझक पूछ सकते हैं। So bye for now.